हेलो प्यारे बच्चों, आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ एक्सरसाइज 5.3 तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग. आपको मैच करना straight angle, right angle, acute angle, obtuse angle और रिफ्लेक्स एंगल। अब बच्चों आपके लिए ये टर्म्स जो हैं बहुत नई हैं या फिर कुछ बच्चों ने पहले भी सुनी होंगी, लेकिन सिक्स क्लास में आए हो, आपके लिए टर्म हो सकती है नई हो सकती है। तो कर, पहले मैं मैच आप तब कर पाओगे ना तब आप जब आपको इन सब इन सब एंगल्स के बारे में पता होगा। तो सबसे पहले मैं एक ओवरव्यू सा दे रही हूँ, छोटा छोटा बेसिक सा बता रही हूँ कि ये सब एंगल्स होते कैसे हैं। तो उसके बाद अगर आप इन क्वेश्चंस को करोगे तो थोड़ी आसानी रहेगी। जैसे एक्सरसाइज 5.3 में सबसे पहले क्या लिख रखा है, स्ट्रेट एंगल। तो स्ट्रेट एंगल होता कैसा है बेटा, नाम से ही पता चल रहा है, स्ट्रेट मीन्स कोई लाइन स्ट्रेट। अगर कोई ऐसा एंगल है बिल्कुल स्ट्रेट, बिल्कुल ऐसे बन रहा है सीधा, वो होता है स्ट्रेट एंगल, ठीक है। ये 180 का होता है बिल्कुल सीधा, ठीक है। आपको बस ऐसे मैं पूरा प्रॉपर बना के नहीं दिखा रही हूँ बेटा, बस just to make you understand कि कैसा दिखता है, क्या होता है, इसीलिए बस मैं मोटा मोटा बेसिक्स बता रही हूँ, ठीक है। उसके बाद राइट एंगल, राइट एंगल तो पिछली एक्सरसाइज में भी बहुत बार आ गया है, ठीक है। राइट एंगल का मतलब होता है 90 डिग्री, ऐसे बनता है जो ऐसे दो स्ट्रेट लाइंस के मिलने से यहाँ पे होता है, तो ये क्या होता है 90 डिग्री का, इसको क्या बोलते हैं राइट एंगल, बिल्कुल राइट, ठीक है। ये याद रखना, जैसे ऐसे हम थंब से हम राइट करते हैं ना, ये भी उसी तरह थंब के जैसे लग रहा है राइट एंगल, ठीक है। ऐसे मैं वैसे ही एनोलॉजी दे रही हूँ ताकि थोड़ा सा आपको आप कनेक्ट कर सके, ठीक है। ये 90 का होता है, स्ट्रेट को जो सीधा होता है वो 180 हो रहा है, नाम से, ताकि आप रिलेट कर सके। एक्यूट क्या होता है बच्चे, एक्यूट वो एंगल्स होते हैं जैसे ये 90 डिग्री का, अब 90 डिग्री के बहुत ज़रूरी नहीं है यहाँ 90, बहुत ही एंगल हो सकते हैं, इधर 45 का भी, 30 का भी, बहुत से ऐसे छोटे एंगल्स हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कोई और 30 का भी, 60 का भी, जो भी एंगल्स 90 से इधर आए, मतलब जो भी एंगल्स 90 से छोटे होते हैं, ठीक है, उनको हम एक्यूट एंगल्स बोलते हैं बेटा। एक्यूट एंगल में कंसिडर करते हैं जो भी 90 से इधर आएंगे, इधर की तरफ छोटे होंगे। उसके बाद ही है ऑब्ट्यूस एंगल। ऑब्ट्यूस एंगल क्या होता है बच्चे, ऑब्ट्यूस जो भी 90 डिग्री के, मतलब ये स्ट्रेट लाइन है, यहाँ पे 90 का होगा, इधर से जो भी बड़े होंगे, इधर 125, 135, 1 कुछ भी 45 जो भी, या फिर 180, 180 तो स्ट्रेट में ही हो जाएगा। इधर 90 से और 180 के बीच में जितने भी एंगल्स होंगे ना, कोई भी हो सकता है बच्चे, जो मैं बता रही हूँ जरूरी नहीं है सिर्फ ये 90 और 180 के बीच में जितने भी एंगल्स होंगे उनको हम ऑब्ट्यूस एंगल में कंसीडर करेंगे, ठीक है, वो होते हैं ऑब्ट्यूस एंगल। आ गया समझ। अब इसके बाद है रिफ्लेक्स एंगल। रिफ्लेक्स एंगल बच्चे क्या होता है, जो 180 से भी बड़े हों, रिफ्लेक्स इज काइंड ऑफ सबसे बड़े, ये सोच लेना आप, ठीक है। जो 180 से भी इधर आए 270 के और कुछ, ठीक है बेटा, जो 180 से भी नीचे चले जाए, ठीक है, वो होते हैं रिफ्लेक्स एंगल मोर देन 120, ठीक है। अब आपको एक मोटा मोटा बेसिक सा आइडिया हो गया होगा, स्ट्रेट किसे कहते हैं, राइट किसे कहते हैं, एक्यूट किसे कहते हैं, ऑब्ट्यूज किसे कहते हैं, रिफ्लेक्स किसे होते हैं। सबसे पहले आपको यही जानना जरूरी है, क्योंकि इसी के बाद से आपसे क्वेश्चन सोल्व होंगे, बस और कुछ नहीं है इस एक्सरसाइज में। ये मैच द फॉलोइंग्स है। देखो सबसे पहले स्ट्रेट एंगल क्या होता है बच्चे? स्ट्रेट एंगल क्या होते हैं? Half of the revolution. Straight angle ऐसे बनता कैसे? जैसे मैंने बताया ना स्ट्रेट एंगल ये है, अगर आपको एक रिवोल्यूशन लेना है, पूरा चक्कर काटना है, तो स्ट्रेट एंगल बनाओ यहाँ से यहाँ तक, तो ये half of the revolution, revolution का पूरे चक्कर का आधा नहीं हो गया, ठीक है, ऐसे लग रहा है ना। स्ट्रेट एंगल क्या होगा? पूरे रिवोल्यूशन का आधा, तो इसका इसी से मैच होगा हाफ ऑफ द रिवोल्यूशन, पूरे चक्कर का आधा। आप लैंग्वेज इन्होंने जान के फ्लिप करके दिया आपको, आपको कैच करनी है, ठीक है, ये किसके साथ मैच हो सकता है। अब इन्होंने डायरेक्ट नहीं दिया स्ट्रेट एंगल 180, इन्होंने थोड़ी सी लैंग्वेज को मॉडिफाई करके चेंज करके दिया, लेकिन फिर उन्हीं में से आपको पिक करना। अब हमारे पास यही ऑप्शन है तो इन्हीं में से देखेंगे किसके साथ ज़्यादा मैच होता है, ठीक है। उसके बाद है राइट एंगल। राइट एंगल क्या होता है बच्चे? राइट एंगल पहले बना लो। राइट एंगल क्या होता है? यहाँ ऐसे होता है, राइट का बताया था मैंने, सीधा जो 90 डिग्री का राइट एंगल, ठीक है। राइट एंगल का किसके साथ मैच होगा? ये देखो, वैसे ये रिवोल्यूशन के बाद से पूछ रखा है सबने, रिलेटेड रिवोल्यूशन। मान लीजिए ये रिवोल्यूशन है, एक पूरा चक्कर है रिवोल्यूशन, ठीक है, इसका कितना पार्ट है ये, ठीक है, ये वन फोर्थ हुआ ना, यहाँ पे रिवोल्यूशन के चार पार्ट होते हैं, वन टू थ्री फोर, तो ये इतना ही पार्ट 90 डिग्री का होता है ना, यही राइट एंगल है। तो इसको क्या बोल सकते हैं हम? फोर में से वन, ऐसे बोल सकते हैं ना, फोर पार्ट है, one two three four, four में से वन बोल सकते हैं, तो इसको यही बोल सकते हैं ना one fourth of the revolution. कि क्या बोलेंगे राइट एंगल को? One fourth of the revolution. इसका भी ये वाला मैच हो गया, ठीक है, ईजी था। उसके बाद क्या है? एक्यूट एंगल। एक्यूट एंगल बच्चे रिवाइज करो, मैंने क्या बोला था, जो 90 से भी छोटे हों इधर आए, तो सबसे पहले 90 को इन्होंने वन फोर्थ बोला है, तो लेस देन वन फोर्थ, ठीक है, जो मतलब रिवोल्यूशन की लैंग्वेज में बात कर रहे हैं, जो पिछली एक्सरसाइज है ना उसी से रिलेटेड ये बोल रहे हैं बेटा, रिवोल्यूशन यूज़ कर रहे हैं हर टर्म में। तो जो ये वन फोर्थ आया था इससे भी छोटे, तो इस ये, ये वाला ऑप्शन यहाँ है less than one fourth of a revolution. एक रिवोल्यूशन जो है उसके वन फोर्थ से भी छोटे, यहाँ वन फोर्थ था ना ये नाइन्टी, इससे भी छोटे जो होंगे वो सारे क्या होंगे? एक्यूट। फिर हो गया। उसके बाद ऑब्ट्यूस एंगल्स क्या होते हैं? Between one by two and one by one by four and one by two of revolution. अब बहुत सारे बच्चे ये भी नहीं समझ पाएंगे क्या मतलब हुआ one by two and one by four का। One by two, one by two कितना होता है? यहाँ ये पूरे रिवोल्यूशन है एक, अगर इसको पूरे को एक मान ले एक चक्कर को, तो ये वन बाई टू हो गया ना यहाँ तक, वन बाई टू हो गया ना यहाँ तक, क्या हो गया वन बाई टू, क्योंकि ये पूरा वन है एक चक्कर, तो इसको हाफ कर देंगे तो ये इसका हाफ हो गया ना वन बाई टू। और वन बाई फोर अगर मैं चार इनको कंसिडर, अगर मैं बीच में एक और लाइन लगा रही हूँ तो ये चार हो गए ना, एक दो तीन चार, अगर मैं इनको चार लूँ तो यहाँ पे क्या आ गया वन बाई फोर है ना, ये, ये वाला पार्ट वन और one two three four total है फोर, ठीक है। तो बिटवीन वन बाई टू यहाँ से और बिटवीन वन बाई फोर, इन दोनों के बीच में ही तो वह वैल्यू आएगी ना, ये तो नहीं है कि इधर भी हम और भी बड़ी कर सकते हैं, नहीं, बिटवीन वन बाई टू और वन बाई फोर के ही बीच में होने चाहिए। सिंपल लैंग्वेज में हम ये बोलते हैं नाइन्टी और वन एट्टी के बीच में होना चाहिए, लेकिन इन्होंने थोड़ा सा कंसी-, थोड़ा सा आपको मॉडिफाई करके या फिर चेंज करके लैंग्वेज दी है रिवोल्यूशन के टर्म में कि वन बाई फोर और वन बाई टू के बीच में होना चाहिए। तो हमें आ गया समझ, हाँ यही तो हमारे ऑब्ट्यूस एंगल होते हैं जो नाइन्टी और वन एट्टी इसके बीच में आए, तो ठीक है ये बिटवीन ये One by four and one by two of the revolution, ठीक है। उसके बाद है रिफ्लेक्स एंगल। रिफ्लेक्स क्या होता है बेटा? सबसे बड़ा, मैंने बोला तो सबसे बड़ा मतलब मैंने ऐसे कंसिडर किया था 180 से भी बड़े इधर, तो इसका यही ऑप्शन है more than half of a revolution. ये हाफ होता है ना, आधा है ना, ये रिवोल्यूशन का पूरे चक्कर का हाफ है, इस मोर देन हाफ, हाफ से भी ज़्यादा ऑफ ए रिवोल्यूशन, ठीक है। तो रिफ्लेक्स एंगल का मैच हो जाएगा more than half, more than half of a revolution, एक रिवोल्यूशन के हाफ के भी से ज़्यादा मोर, ठीक है। उसके बाद बच्चे, बहुत से बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे एफ क्यों दे रखा है, कोई नहीं, ये कई बार एक एक्स्ट्रा पॉइंट दे देते हैं आपको कंफ्यूज करने के लिए। जो हमारे करेक्ट मैच हो रहे थे हमने उनके साथ मैच कर दिया, ये एक्स्ट्रा है, कोई बात नहीं, टेंशन नहीं लेनी है। जिनके साथ करेक्ट पेयरिंग हो रही है, सही मैच हो रहे है, सिर्फ वही करेंगे, अदर को हम लेफ्ट आउट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर टू, बेटा ये भी बहुत ईजी है, थोड़ा सा आपको ट्रिगरिंग लग रहा है क्योंकि एंगल्स स्ट्रेट नहीं बनाए गए हैं, जो आपको देख से ऐसे माइंड में क्लिक कर जाए कि हाँ ये तो ये वाली एंगल है, ये तो ये वाली एंगल है, थोड़ी सी आपको मॉडिफाई करके दी गई है यहाँ पे भी, क्योंकि बच्चा अब आप एडवांस आगे क्लास में जा रहे हो तो थोड़ा थोड़ा आपको माइंड को भी डेवलप करना पड़ेगा ना, उसके लिए ये सब चीज़ें हैं, ध्यान से समझो। आप देखो, classify each of the following angles, right angle, straight, acute, obtuse and reflex. आपको इन एंगल्स को में से कंसिडर करके बताना है कि ये राइट है, स्ट्रेट है, एक्यूट है, ऑब्ट्यूस है, रिफ्लेक्स है, ठीक है। तो सबसे पहले बेटा ये देखो, आपको ये देखना है, आपको सिर्फ जहाँ एंगल होता है ना उसके नीचे ये निशान होता है, एंगल हमारा ये वाला है। तो अगर हम इसको देखें तो ये कितना सा है, ये मोस्टली थर्टी का होगा, ये थर्टी का एंगल लग रहा है देखने से, तो ये थर्टी का एंगल है, तो नाइन्टी से तो छोटा है ना बच्चे, नाइन्टी से छोटा है तो हम इसका नाम क्या लिखेंगे, एक्यूट एंगल, ठीक है। अगर ये नाइन्टी देखो कितना, आप इसका इधर से देख लो या फिर आप इसको आपके पास डी वगैरह उन सबसे आप मेज़र भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे को मेरे को ऐसा ही है, मेरे को एक दूर से ही मेजरमेंट का थोड़ा आइडिया, आप ऐसे भी मेज़र कर सकते हैं। नाइन्टी से तो छोटा है, नाइन्टी के लिए कम से कम ऐसे स्ट्रेट होना चाहिए, ये उससे तो छोटा है, छोटा सा एंगल बन रहा है तो एक्यूट है, नाइन्टी से तो छोटा ही होगा तो डेफिनेटली ये एक्यूट होगा। ऐसे ही इसके अगले में चलो देखो बेटा ये क्या है, नाइन्टी होता, ये वाला एंगल है, ये वाला मतलब ये दो लाइनों के बीच में जो जहाँ पे ये लिख रखा है ना, ऐसा एरो बना रखा है, ये साइन सिंबल बना रखा है, उसका मतलब वही वाला एंगल से रिलेटेड आपको आंसर देना है, इसी वाले एंगल को, ठीक है। तो ये देखो नाइन्टी तो क्या होता है राइट एंगल, यहाँ बिल्कुल स्ट्रेट लाइन होनी चाहिए तब बनता ना आपका राइट एंगल, ठीक है, नाइन्टी का। लेकिन ये देखो उस नाइन्टी से भी आगे जा रहा है, इधर की तरफ और पीछे जा रहा है, तो ये और बड़ा हो रहा है ना, ठीक है। तो नाइन्टी से बड़े वाले को हम क्या कंसिडर करते हैं, ऑब्ट्यूस एंगल, तो ये क्या हो गया, ऑब्ट्यूस एंगल, ठीक है। उसके बाद बच्चे देखो फिगर इतनी थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, कुछ बच्चे सोचेंगे ये क्या एंगल है, हमें तो समझ ही नहीं आ रहा। तो बच्चे हमें मैंने क्या बोला, जहाँ ये साइन है सिर्फ उसी को कंसिडर करना है। देखो ये अब दो स्ट्रेट लाइन मैंने बताई ना, दो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन मिल रही है, तो ये एंगल 90 डिग्री का बेटा, भला ही आप इसको बुक को उल्टी तरफ से घुमा के देखोगे ना तब आपको देखो ऐसे लगेगा भी, थोड़ी सी कंफ्यूजिंग दे रखी है, देखो अब आपको बिल्कुल 90 डिग्री का लग रहा है ना, और ये वाला तो कंसिडर ही नहीं करना। मैंने बोला जहाँ पे ये लाइन, ये सिंबल लगा रखा है ना, सिर्फ उसी वाले एंगल से रिलेटेड आपको आंसर देना है, दूसरे से रिलेटेड नहीं देना है। अगर ये पूरा होता, मान लो बच्चे यहाँ पे पूरी स्ट्रेट लाइन होती तो मैं इसको स्ट्रेट एंगल बोल देती, लेकिन यहाँ पे सिर्फ इन दो एंगल्स के बीच में इतना बोला गया तो ये 90 डिग्री का है। भला ही आपको एंगल थोड़ी सी कंफ्यूजिंग दी गई है, लेकिन इसका आंसर क्या आ जाएगा, राइट, ठीक है। उसके बाद ये देखो बच्चे, ये देखो कितना ज़्यादा है, ये स्ट्रेट लाइन से भी और इधर उधर जा रहा है ना, बिल्कुल कम हो रहा है। अगर अंदर दे लेते तो, तो हम इसको कंसिडर कर देते ये एक्यूट है। अगर यहाँ दे देते निशान जहाँ मैंने पेन से ड्रॉ किया है तो हम एक्यूट बोल देते कि भैया तो 90 से छोटा लग रहा है। अब यहाँ देखो बच्चे, ये वाला लेना है, ये इतना ज़्यादा स्ट्रेट, ये एक 180 होता है ना, ये तो 180 से भी अंदर घुस रहा है और ज़्यादा, मतलब और ज़्यादा बड़ा हो रहा है। इधर का सारा लेना है, इधर का इन्होंने दिया ये वाला, तो हम इस वाले को कंसिडर करना है जहाँ ये एरो है राउंड राउंड, तो इसको क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्स है, तो 180 से भी बड़ा है। उसके बाद बेटा देखो आसानी से आप देखोगे ये भी कोई एंगल समझ नहीं आ रहा, यहाँ का करना है, यहाँ करना है। फिर मैंने बता रखा है जहाँ पे राउंड है उसी को कंसिडर करना है, तो राउंड इस लाइन के वो है, तो ये तो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है और ये बिल्कुल एंगल स्ट्रेट है, तो ये क्या हो गया 180 वाला स्ट्रेट एंगल है ये, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ आपको ये, ये इसमें कंफ्यूज नहीं होना बच्चे, आप सारे सवाल कर लोगे, थोड़ा सा माइंड का यूज़ करना है। और और कितनी भी एंगल बनी रही, जहाँ ये राउंड सा फिगर है ना, सिर्फ इसी उसी एंगल के कंसिडर में हमें आंसर देना, दूसरों को पड़े रहने दो, इनका कोई जवाब नहीं देना है, ठीक है। उसके बाद है ये वाला एंगल, यहाँ देखो बेटा बहुत कंफ्यूजिंग है, यहाँ दो एंगल्स है, एक ये है और एक ये है, ठीक है। ये दोनों एंगल्स मान ले, ये वाला एंगल उसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दो, ये वाला एंगल आपको कितने का लग रहा है, सिर्फ यहाँ से आप कंसिडर करो, यहाँ से यहाँ तक आपको कितने का लग रहा है बच्चे। ये, ये देखो, ये अगर 90 का होता तो यहाँ स्ट्रेट लाइन होनी थी, तो, तो 90 का होता है, 90 से छोटा है ना, इधर मुड़ रहा है तो 90 से छोटा है, तो ये क्या आएगा, एक्यूट में आएगा बेटा। ये दो अलग अलग दे गए, लेकिन अब दूसरे को भी देखना पड़ेगा, कहीं दूसरा 90 से बड़ा ना हो, इधर वाला इधर घुमा रही हूँ मैं जैसे, अगर ये 90 का होता तो ये स्ट्रेट लाइन होती यहाँ पे, है ना, ये एंगल, अब ये इधर आ रहा है 90 से मतलब छोटा हो रहा है, ठीक है। तो ये दोनों एंगल्स भलाई बहुत ही कंफ्यूजिंग सा लग रहा है दोनों एंगल्स को, लेकिन जब मेजर करेंगे दोनों 90 से छोटे रहे। 90 का होता तो कुछ ऐसे होता ना स्ट्रेट ऐसे, लेकिन ये क्या हो रहा है, इधर कुछ है तो ये 90 से छोटा है, ठीक है। ये भी और ये भी मैंने दोनों को अलग अलग देख लिया, दोनों 90 से छोटे हैं, it means it is a acute angle, ठीक है। ये भी एक एक्टिव एक्यूट एंगल है। बस बेटा इसी के साथ एक्सरसाइज खत्म हो रही है। अगर आपको वीडियो समझ आ रही है या फिर the way I am understanding you make you understand, तो आपको अगर कुछ भी अगर पसंद आ रहा है, अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करो बच्चा, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.